डियर स्टूडेंट्स, अब तक हमने परसेंटेज की डेफिनेशन सीख ली। तो परसेंटेज की डेफिनेशन में हमने क्या सीखा? परसेंटेज की डेफिनेशन में हमने सीखा कि कैसे जो भी अंश में यानी कि न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है वो डिनोमिनेटर का क्या होता है? प्रतिशत होता है। क्या होता है? प्रतिशत होता है। यही होती है एक परसेंटेज की डेफिनेशन जो आपने छोटी क्लासेस में पढ़ी हुई है definition, that is so called कि किसी भी संख्या के बटे में सौ कर दिया जाए, किसी भी संख्या के बटे में सौ कर दिया जाए तो वह प्रतिशत कहलाता है। सही है ये डेफिनेशन। हमने प्रीवियस जो लेक्चर पढ़ा उसके अंदर हमने भी यही जाना, किसी भी संख्या को सौ के संदर्भ में कहा जाए तो वो क्या होगा? प्रतिशत होगा। लेकिन हमने ये भी जाना कि कैसे प्रतिशत एक बेस पे काम करता है। यस और नो? कैसे प्रतिशत का सारा खेल किस पे चलता है? एक बेस पे चलता है। हमने देखा जब हमने लिखा था कि पांच परसेंट का अर्थ क्या होता है, पांच परसेंट का अर्थ कितना होता है? एक बटा बीस होता है। हमने एक और एग्जाम्पल ऐसा ही लिया था जिसका क्या था? बीस परसेंट। बीस परसेंट का अर्थ कितना होता है? एक बटे पांच होता है। यस और नो? उसके अंदर मैं उसको दोबारा एक बार फिर आपको याद दिलवा देता हूं कि कैसे हमने कैसे चीजों को रिलेट किया था। सबसे पहले हमने बीस प्रतिशत लिखा। बीस प्रतिशत का अर्थ हमने जाना कि कितना होता है, बीस बटे सौ होता है। यस और नो? हमने सीखा कि जो शुरुआत की वैल्यू होती है, जो टोटल वैल्यू होती है, वही हमारा क्या होता है, वही हमारा बेस होता है। यस और नो? वही हमारा क्या होता है, बेस होता है। तो यहां पे ये है अंश और ये क्या है, हर, ये है न्यूमरेटर और ये क्या है, ये क्या है, डिनोमिनेटर। जो भी डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, whatever be the written in the denominator will be the base of your, will be the base of your digit, will be the base of your statement, will be the base of your problem. Yes or no? Understand? अब बड़े ध्यान से सुने, मैंने क्या बोला, ये सौ क्या होता है आपका बेस होता है। क्या होता है आपका बेस होता है। और इसकी डेफिनेशन क्या होती है कि सौ का बीस प्रतिशत कितना होता है, बीस होता है। हम जानते भी हैं किसी भी संख्या का हमें सौ पे निकालना हो तो हम बड़े आसानी से आसानी से निकालते हैं। जैसे हमसे हमें बोला जाता कि तीस परसेंट का, तीस परसेंट का अर्थ क्या होता है, तो आप क्या बोलते, सौ पे तीस परसेंट तीस होता है, चालीस परसेंट सौ का चालीस परसेंट चालीस होता है। यस और नो? ये हम सीख चुके हैं। जैसे हमसे कोई बोले कि साठ परसेंट बताओ कितना होता है, तो हम क्या बताएंगे, साठ बटे सौ, यानी कि सौ का साठ प्रतिशत कितना, साठ होता है। यस और नो? तुमने सौ पे क्यों निकाला, क्योंकि सौ हमारा क्या होता है, बेस होता है। क्लियर है? तो आगे से ध्यान, ध्यान में रखें कि जब भी हमें यह बात बोली जाए किसी के द्वारा कि भाई परसेंटेज में सौ ही क्यों लेते हैं, तो उनको यही जवाब देना कि सौ हमने शुरुआत में लिया है इसलिए हमने इसको बेस माना है, लेकिन जरूरी नहीं है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर बार बेस सौ ही हो, ये बेस बदल भी जाता है। ये बेस बदल कैसे जाता है, हमने सीखा कि बीस परसेंट किसके बराबर होता है, एक बटे पांच के। अब देखो जरा, अब क्या बेस सौ है? नहीं, बेस सौ नहीं है। अब बेस कितना हो गया है, पांच हो गया है। तो ध्यान रखें, जो भी, जो भी डिनोमिनेटर में लिखा हुआ होता है एक अनुपात के, एक रेशियो के, वह तुम्हारा क्या होता है, हमेशा ही बेस होता है। वही तुम्हारी नींव होती है, वही तुम्हारी वो नींव है जिसके ऊपर पूरी बिल्डिंग खड़ी होती है, इसीलिए ये नीचे आता है। पता होगा ना, जब भी कोई बिल्डिंग बनती है तो किसके ऊपर बनती है, एक बेस के ऊपर बनती है। यस और नो, वही बेस कहां होता है तुम्हारा, इसमें होता है, वो कहां होता है, नीचे होता है। क्लियर है जी? ध्यान रखें, अंश बटे हर है, डिनो न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर में जो होगा वो हमेशा ही आपका क्या होगा, बेस होगा। क्लियर है? ये हमें कहना चाहता है कि पांच का बीस प्रतिशत कितना होता है, एक होता है। पांच का बीस प्रतिशत कितना होता है, एक होता है। ऐसे ही हमने प्रीवियस लेक्चर में सीखा कि एक बटे छह जो होता है वो कितना होता है, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत होता है। यस और नो, हमने ये बातें सीख ली हैं कि एक बटे छह का मतलब सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत है, और इस छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना है, एक है। क्लियर है जी? अगर आपको डेफिनेशन लिखनी है, अब हम लायक हो गए हैं कि हम इसकी डेफिनेशन जान लें परसेंटेज की एक्चुअल डेफिनेशन क्या है जो हमारे आगे competitive exams में हेल्प करेगी। प्रीवियस जो तुम्हें याद है डेफिनेशन, अच्छी बात है, उसे याद रखें। क्लियर है? लेकिन यह भी याद रखें अपडेटेड, अपडेटेड क्या है, whatever be the written in the numerator, जो भी तुम्हारा न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है वो डिनोमिनेटर का क्या होता है, प्रतिशत होता है। ध्यान से सुने, जो भी तुम्हारा न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है, जो भी तुम्हारा न्यूमरेटर में लिखा हुआ होता है वह तुम्हारा डिनोमिनेटर का क्या होता है, प्रतिशत होता है। क्या होता है, प्रतिशत होता है। यही कहानी है जी किसकी, प्रतिशत की। यही कहानी है किसकी, परसेंटेज की। यही है जी एक्चुअल डेफिनेशन ऑफ परसेंटेज। तो हमने प्रतिशत की डेफिनेशन एक नए रूप में सीख ली है। अब हम आगे सीखते हैं कि परसेंटेज को कैसे डिफाइन किया जाता है, कैसे हमें परसेंटेज में चेंज करते हैं, किसको, एक फ्रैक्शन को, एक फ्रैक्शन को कैसे प्रतिशत में चेंज किया जाता है और एक परसेंटेज को कैसे फ्रैक्शन में चेंज किया जाता है। हमें आज, हमें अब यही सीखना है। सबसे पहले सीखें अगर आपके पास कोई भी फ्रैक्शन लिखा हुआ है, सबसे पहले सीख ले, आपके पास यदि कोई फ्रैक्शन लिखा हुआ है तो उस फ्रैक्शन के गुणा में सौ करने पर, गुणा में सौ करने पर वह तुम्हारा किसमें चेंज हो जाता है? परसेंटेज में चेंज हो जाता है। किसमें चेंज हो जाता है बच्चे? परसेंटेज, यानी कि प्रतिशत। किसी भी भिन्न को, किसी भी भिन्न को यदि सौ से गुणा कर दिया जाए, यदि सौ से गुणा कर दिया जाए तो वह जो है किसमें चेंज हो जाता है? परसेंटेज में चेंज हो जाता है। क्लियर है? आप कोई भी फ्रैक्शन अपने माइंड में ले लें, वह उसकी गुणा सौ से करवा दे, वह प्रतिशत में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर है जी? अब गुणा में सौ क्यों करवाया? क्यों? हमें पता है परसेंटेज की डेफिनेशन क्या होती है, क्या होती है? जहाँ बात सौ पे होती है, हमें बात सौ पे करनी है। हमारा स्टैंडर्ड mathematics यही फॉलो करता है कि सौ क्या है, एक स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड है जिसके ऊपर परसेंटेज है। हम परसेंटेज सौ पे मानते हैं। यस और नो? जो पुराने जो लोग थे कभी एनिसेंट टाइम में, वो साठ को बेस मानते थे, इसी प्रक्रिया में साठ को बेस मानते थे। इसलिए आप देखेंगे कि एक घंटे में साठ सेकंड होती हैं, तीन सौ साठ डिग्री का पूरा एंगल बनता है। यस और नो? पहले साठ होता था, अब जो मॉडर्न mathematics है उसके अनुसार सब कुछ बेस किस पे चलता है बच्चे? सौ पे चलता है। क्लियर है? इसलिए मैंने गुणा में सौ पे किया है। अब बड़े ध्यान से सुने, जब भी हम किसी फ्रैक्शन की गुणा, जब भी हम किसी फ्रैक्शन की गुणा उस सौ के साथ कर देते हैं तो वह फ्रैक्शन अपना बेस खो देता है। क्लियर है? जब भी किसी फ्रैक्शन की गुणा सौ के साथ कर दी जाती है तो वह फ्रैक्शन अपना बेस खो देता है। जैसे ध्यान रखें, यदि मैं एक बटे चार, जो कि क्या है, एक फ्रैक्शन है, इस फ्रैक्शन की गुणा यदि मैं सौ से कर दूँ, यदि किससे कर दूँ, सौ से कर दूँ, तो इसमें क्या बचेगा? चार सौ, कितना बचा? पच्चीस, क्या पच्चीस प्रतिशत, क्या, क्या बचा? पच्चीस प्रतिशत बचा। अब इस पच्चीस प्रतिशत ने बेस क्या बना दिया? सौ बना दिया। क्या बना दिया? सौ बना दिया। तो ध्यान रखें, जब भी किसी फ्रैक्शन की गुणा किसी भी नंबर के साथ की जाती है तो वह किसमें बदल जाता है? उसी, उसका बेस बदल जाता है। उसका बेस कौन हो जाता है? वह नंबर हो जाता है। यस और नो? <clears throat> ध्यान से सुने, मैं जो बात बोल रहा हूँ आपको, ये एक एडवांस लेवल की चीज है। यस और नो? आपका मैं, <clears throat> मेरा जो पढ़ाने का तरीका है बच्चे, बात को समझे, रिलेट करके पढ़ाने का मेथड है। हमने ये बात सीख तो ली, हमने रट्टा क्यों मारना है? हमें अपने प्रैक्टिकल लाइफ में इसको अपली, एक बार अप्लाई करके सीख लेना है, ताकि हम कभी भूले ही ना। हम कुछ भी भूल जाएँ, सब कुछ भूल जाएँ, लेकिन ये, ये, ये बात ना भूलें। इसके लिए जरूरी क्या है? इसके लिए जरूरी ये है कि हम इस बात का लॉजिक जान लें कि ऐसा क्या हो रहा है इधर। अब जरा ध्यान से सुने, अगर मैं मान लो किसी भी फ्रैक्शन की गुणा किसी भी फ्रैक्शन, किसी भी फ्रैक्शन, कोई भी भिन्न उठा ले, कोई भी, कोई भी भिन्न उठा के उसकी किस, उसकी गुणा किसी भी नंबर से कर दीजिए, किसी भी नंबर से कर दीजिए। वो नंबर क्या होना चाहिए? इंटीजर मान लो कोई, क्लियर है। मैंने किसी फ्रैक्शन की गुणा किसी इंटीजर से कर दी, किसी इंटीजर से कर दी, तो उसका जो बेस रिजल्ट जो आएगा, रिजल्ट यहां पे जो तुम लिखोगे उस रिजल्ट का जो बेस होगा वह कौन हो जाएगा? यह इंटीजर हो जाएगा। क्लियर है? मैं इसको एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं ताकि आप रिलेट करने में आसानी हो। मान लो, मान लो राम के 50 में से 30 नंबर आए। राम के कितने नंबर आए? 50 में से 30 नंबर आए। राम के 50 में से कितने नंबर आए? 30 नंबर उसको आए। तो हम मैं इसको क्या बोल सकता हूं कि जीरो से जीरो क्या हो गई? कैंसिल आउट। यानी राम के कितने नंबर आए? 3 नंबर आए। कितने में से? 5 में से। क्लियर है? जब यह बात यहां पे सही है कि 30 नंबर आए हैं 50 में से, तो यह बात यहां पे भी सही होनी चाहिए कि तीन की 3 नंबर आए हैं किस में से? 5 में से। सही हूं जी। अब ये किस रूप में आ गया? फ्रैक्शन में आ गया। चाहो तो तीस बटे पचास भी लिख लेना, चाहो तो तीन बटे पांच भी लिख देना, इससे इस बात पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आगे चलते हैं। <clears throat> मैंने क्या बोला? कोई भी फ्रैक्शन। अब फ्रैक्शन को परसेंटेज में लिख के दिखाता हूं पहले आपको। मैंने क्या लिखा? तीस बटे पचास लिखो, चाहे तुम इसको तीन बटे पांच लिखो। क्लियर? इसकी गुणा किससे कराओ? किसी भी इंटीजर से। पहला इंटीजर हम क्या मान लेते हैं? सौ ही मान लेते हैं। हमें पढ़ना भी है और हमें जानना भी है, तो गुणा में क्या कर दिया? सौ कर दिया। अब रिजल्ट क्या आएगा? पचास दूनी सौ, तीस दूनी साठ, साठ क्या परसेंटेज। क्यों? अब हमें पता लग गया साठ परसेंटेज लगाते ही हम ये बात जान गए कि जो ये साठ नंबर आए हैं ये सौ में से आए हैं। यस और नो? अब उसे, उस बच्चे को यह बताने की जरूरत नहीं है कि मेरे पचास में से तीस नंबर आए हैं। हम उसका जो प्रोग्रेस है हम सौ पे देख रहे हैं कि उसके सौ में से कितने आए हैं, साठ परसेंट आ रहे हैं। यस और नो? हम उसकी प्रोसेस किस में से देख रहे हैं अब? उस इंटीजर से जिससे उसकी गुणा की गई है। किससे गुणा की गई है? सौ से। अगर सौ से गुणा की गई है तो हम उसके नंबर अब किस में देख रहे हैं? सौ में देख रहे हैं। अगर मान लो यही नंबर हमें दो सौ में देखने हो, नंबर कितने आए हैं? तीस नंबर आए हैं। कितने में से आए हैं? बेस उस तीस नंबर का कितना है? पचास है। लेकिन अब मैं चाहता हूं मैं उसके नंबर जरा पांच सौ में से देख लूं कि पांच सौ में से उसके नंबर आते तो कितने आते। यस और नो? जीरो से जीरो कितना बचा? दस, यानी कितना बचा? तीन सौ। यानी कि उसके तीन सौ नंबर आते कितने में से? पांच सौ में से। कितने में से? पांच सौ में से। यहां साठ नंबर आए कितने में से? सौ में से। समझ गए होगे। जब भी हम किसी फ्रैक्शन की गुणा किसी भी इंटीजर के साथ करते हैं या परसेंटेज की भाषा में सौ के साथ करते हैं तो वह फ्रैक्शन जो है प्रतिशत में बदल जाता है अपने आप।
तो हमने ये बात सीख ली कि कैसे एक फ्रैक्शन को प्रतिशत में बदला जाता है। अब हम सीख लेते हैं कैसे एक परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज किया जाता है। मान लो ये तो सबको है, मतलब सातवीं आठवीं क्लास के बच्चे को भी पता है कि कैसे एक परसेंटेज को फ्रैक्शन में बदला जाता है। फिर भी मैं अपनी तरफ से एक बार आपको बता देता हूं। जैसे मैंने लिखा पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत का अर्थ क्या होता है? पचास प्रतिशत का अर्थ होता है पचास बटे सौ। क्लियर है? इसको काट दो, उत्तर कितना आ गया? एक बटे दो। आओ, हो गया ना चेंज। यानी कि, यानी कि प्रतिशत के परसेंटेज के बटे में सौ करने से, बटे में सौ करने से वह चीज किसमें चेंज हो जाती है? फ्रैक्शन में चेंज हो जाती है। किसमें चेंज हो जाती है? फ्रैक्शन में चेंज हो जाती है। या इस बात को अगर तुम इस स्टैंडर्ड नोटेशन से ना समझ पाए हो तो ये बात समझ लें कि परसेंटेज को जब भी डिनोट किया जाता है इस साइन से किया जाता है। किससे? इस साइन से। और इस साइन का अर्थ क्या होता है? एक बटे सौ। क्या होता है बच्चे? एक बटे सौ। मेरे ख्याल से अब आपको ज्यादा समझने में आसानी होगी। जैसे ही मैंने लिखा सेवेंटी परसेंट तो आप क्या लिखोगे? Seventy by hundred, seventy by hundred that is equal to seven by ten. लो जी, आपका हो गया प्रतिशत किसमें चेंज हो गया? फ्रैक्शन में। तो यही हमें सीखना था कि फ्रैक्शन को कैसे प्रतिशत में बदला जाता है और प्रतिशत को कैसे फ्रैक्शन में बदला जाता है। ये बातें हमने सीख ली, हमने टेबल भी डील कर चुके हैं। एक बार फिर मैं आपको टेबल को अच्छी तरह रिलेट करके समझा देता हूं। जैसे <clears throat> टेबल में सबसे पहले समझे, जो एक लिखा होता है एक्चुअल में बोला जाए दुनिया में कोई भी होल नंबर है, कोई भी होल नंबर, कोई भी होल नंबर का मतलब कोई भी पूर्ण संख्या है, कोई भी पूर्ण संख्या, हर पूर्ण संख्या या कोई भी पूर्ण संख्या बोलो या बोलो हर पूर्ण संख्या क्या होती है अपने आप में? प्रतिशत होती है। क्लियर है जी? इस बात को मैंने कैसे बोल दिया बड़ी आसानी से, इस बात को जरा समझा भी देता हूं। जैसे मैंने लिखा कोई नंबर तीस, क्लियर है, मैं इसको तीस नहीं बोलता, मैं इसको क्या बोलता हूं? तीन हजार प्रतिशत है। यस और नो? यस और नो? समझे कि नहीं समझे? अब इस बात को मैं कैसे बोल पाया, एक मिनट के लिए पीछे चलते हैं। क्लियर है? ये क्या है? एक। क्या इस एक को भैया मैं एक बटे एक लिख दूं? किसी को कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस बात से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता कि पांच को आप पांच बटे एक लिखते हो, छह, छह को छह बटे एक लिखते हो, सात को सात बटे एक लिखते हो, इस बात से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मैंने क्या किया, ये किसमें बन गया? भिन्न में बन गया। और किसी भी भिन्न की गुणा यदि सौ से की जाए तो वो किसमें बदल जाता है? प्रतिशत में। किसमें बदल जाता है? प्रतिशत में। जो रूल यहां अप्लीकेबल हुआ वो रूल यहां भी होना चाहिए। ये क्या है? थर्टी, तो क्या थर्टी को थर्टी बाय वन लिख दूं? यस और नो? या इस बात को ऐसे समझ लें कि एक थर्टी जो है वो परिमेय संख्या होती है, और परिमेय संख्या कौन सी होती है? जो पी बाय क्यू की फॉर्म में होती है, यानी कि जो भिन्न में होती है, और भिन्न वाली संख्या को गुणा में सौ कर दिया जाए तो किसमें बदल जाता है? प्रतिशत में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है? प्रतिशत में बदल जाता है। इसलिए मैंने बोला हर होल नंबर, हर होल नंबर क्या होता है? हमेशा ही प्रतिशत में होता है। क्लियर है? एक बटे एक का मतलब समझ गए होगे। एक का मतलब क्या होता है? सौ परसेंट। सौ परसेंट का मतलब जो चीज एकदम पूरी हो, एकदम कंप्लीट हो, अपने आप में निपुण हो गई हो, वही क्या होती है? प्रतिशत की पूरी डेफिनेशन होती है। क्लियर है जी? एक का मतलब क्या हुआ? सौ परसेंट। एक बटे दो का मतलब क्या हुआ? पचास परसेंट। क्लियर है? यदि किसी बच्चे को कंफ्यूजन हो रही हो अब भी, वो मतलब समझ नहीं पा रहा हो, तो भैया इसी वीडियो को दोबारा रिमाइंड करके एक बार फिर देख ले। क्लियर है? एक बटे दो is equal to fifty percent, one by three is equal to thirty three is to one by three percent, one by four is equal to twenty five percent, one by five is equal to twenty percent. Clear है? और one by six is equal to sixteen is to two by three percent, और इसे हम सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स प्रतिशत भी लिखते हैं, और इसको हम क्या लिख सकते हैं? तैतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत। क्लियर है? एक बटे छह तक हो गया ये मामला पूरा। अब आगे चलते हैं। एक बटे सात, एक बटे सात को क्या लिख सकता, क्या लिख सकता हूं? चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। इसको क्या लिखा जाता है? चौदह पॉइंट अट्ठाईस परसेंट। क्या लिखा जाता है? चौदह पॉइंट अट्ठाईस परसेंट। इसके बाद आया एक बटे आठ। एक बटे आठ को क्या लिखता हूं? साढ़े बारह प्रतिशत। क्या लिखता हूं? साढ़े बारह प्रतिशत। ये कितना होता है भैया? ये होता है बारह पॉइंट पचास प्रतिशत, बारह पॉइंट पचास प्रतिशत। यदि अब भी किसी बच्चे को कंफ्यूजन है तो भी मैं अपनी तरफ से उसकी हेल्प कर देता हूं। मान लो तुम्हें एक बटे आठ को प्रतिशत में लिखना है, एक बटे आठ को यदि तुम बच्चे प्रतिशत में लिखना चाहते हो तो समझ लें मैंने क्या बोला, एक बटे आठ का यानी कि भिन्न की गुणा किससे करवानी है? सौ से। तो ये कितना आएगा? सौ बटे आठ आएगा। यस और नो? कितना आएगा? सौ बटे आठ आएगा। अब मैं क्या करूंगा, इस सौ को भाग कर दूंगा किससे? आठ से। इस सौ को भाग कर देता हूं आठ से। आठ एकम आठ, बचा कितना? दो, दो जीरो, आठ दूनी सोलह, बचा कितना? चार। क्लियर है? अब ये कितना बच गया? अगर मैं इसको सही बटे में लिखूं तो कैसे लिखूंगा? इसे आइए क्या होता है? भागफल। भागफल कहां लिखते हैं? सबसे आगे, सबसे आगे। वो क्या था? सौ बटे आठ था।
क्लियर है? सौ बटे आठ था इज इक्वल टू बारह, बारह में शेषफल कितना है? चार, बटे में कितना है? आठ, चार दूनी आठ, बचा कितना? एक बटे दो। तो क्या सौ बटे आठ को मैं साढ़े बारह लिख दूं? यस और नो? साथ में प्रतिशत लगाए। प्रतिशत क्यों लगाया समझ गए हुए, क्यों? क्योंकि बात सौ पे हो रही है, सौ पे हो रही है, तो बात किसमें हो रही है? प्रतिशत में हो रही है। अब आते हैं एक बटे नौ में। एक बटे नौ का अर्थ कितना होता है? ग्यारह सही एक बटा नौ प्रतिशत। ग्यारह सही एक बटा नौ प्रतिशत का अर्थ कितना होता है? ग्यारह पॉइंट ग्यारह प्रतिशत। अब आगे चलते हैं एक बटा दस पे। एक बटा दस का मतलब कितना होता है बच्चे? दस प्रतिशत। सही है। अब आते हैं एक बटे ग्यारह पे। एक बटे ग्यारह का अर्थ कितना होता है? नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत, जिसका अर्थ होता है नौ पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत। सही है जी। अब आगे चलते हैं एक बटे बारह पर। अगर हम एक बटे बारह पर आते हैं तो एक बटे बारह का अर्थ होता है आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत, जो कि लिखा जाता है आठ पॉइंट थ्री थ्री परसेंटेज। सही है जी। जरा देख लें ध्यान से, समझ लें इन बातों को कि दो का, ये दो क्या है हमारा बेस है और ये ऊपर वाला क्या है हमारा प्रतिशत है। दो का पचास प्रतिशत कितना? एक। तीन का तैतीस से एक बटे तीन प्रतिशत कितना? एक। चार का पच्चीस परसेंट कितना? एक। पांच का बीस परसेंट कितना? एक। छह का सोलह से दो बटे तीन प्रतिशत कितना? एक। सात का चौदह पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत कितना? एक। आठ का साढ़े बारह प्रतिशत कितना? एक। नौ का ग्यारह पॉइंट ग्यारह प्रतिशत कितना? एक। दस का दस परसेंट कितना? एक। ग्यारह का नौ पॉइंट जीरो नाइन परसेंट कितना? एक। सॉरी, ग्यारह का नौ पॉइंट जीरो नाइन परसेंट कितना? एक। बारह का आठ से एक बटा तीन प्रतिशत कितना? एक। ये चीजें सीख लें, इन्हें बार बार दोहराते रहें, बार बार दोहराते रहें। अब चलते हैं हम आगे। देखें एक बटे तेरह, एक बटे तेरह को क्या लिखते हैं हम? सात सही नौ बटे तेरह प्रतिशत। इसको क्या लिखा जाता है? Seven point six nine percentage. Clear है। फिर आगे आता है एक बटे चौदह, इसको क्या लिखा जाता है? सात सही एक बटा सात प्रतिशत। इसको हम क्या लिखते हैं? Seven point fourteen percentage. Clear है। फिर आता है एक बटे पंद्रह, एक बटे पंद्रह को हम क्या लिखते हैं? छह सही दो बटा तीन प्रतिशत। इसको क्या लिखा जाता है? Six point six six percentage. Clear है। फिर आगे आता है एक बटे सोलह, सोलह को क्या लिखते हैं? छह सही एक बटा चार प्रतिशत। इसको क्या लिखते हैं? Six point twenty five percentage.
सही है। इसके बाद है एक बटे सत्रह, इसको हम क्या लिखते हैं? पांच सही पंद्रह बटे सत्रह प्रतिशत। अब इसको हम क्या लिखते हैं? पांच पॉइंट एटी एट परसेंटेज। क्लियर है। इसके बाद आता है एक बटे अठारह, एक बटे अठारह को हम क्या लिखते हैं? पांच सही पांच बटा नौ प्रतिशत, और पांच सही पांच बटा नौ प्रतिशत को लिखा जाता है पांच पॉइंट पचपन परसेंटेज। सही है जी। इसके बाद आता है एक बटे उन्नीस, एक बटा उन्नीस, एक बटा उन्नीस को हम क्या लिखते हैं? पांच सही पांच बटा उन्नीस प्रतिशत। क्लियर है। इसको हम क्या लिखते हैं? पांच पॉइंट उन्नीस दूनी अड़तीस दो, five point twenty six percentage. Clear है। इसके बाद आता है one by twenty, one by twenty को हम क्या लिखते हैं? Five percentage. वन बाई इक्कीस को हम क्या लिखते हैं? इक्कीस चौके चौरासी, चौरासी से कितना बचा? सोलह बटे इक्कीस प्रतिशत। क्लियर है। इसको हम क्या लिखते हैं? Four point seventy six percentage. सही है जी। इसके बाद आता है एक बटे बाईस, एक बटे बाईस को हम क्या लिखते हैं? चार सही छह बटे ग्यारह प्रतिशत। ये कितना होता है? ये होता है चार पॉइंट चौवन परसेंटेज। क्लियर। अब आता है एक बटे तेईस, एक बटे तेईस कितना होता है? चार सही आठ बटे तेईस प्रतिशत। इसको हम क्या लिखते हैं? चार पॉइंट थर्टी फोर परसेंटेज। सही है। इसके बाद आता है एक बटे चौबीस, एक बटे चौबीस कितना होता है? चार सही एक बटा छह प्रतिशत। ये कितना होता है? चार point one double six percentage. Clear है। इसके बाद आता है एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस कितना होता है? सबको पता है कितना होता है, चार प्रतिशत। ये थी आपकी पूरी टेबल। इसके अलावा तीन चार और इंपॉर्टेंट है, वे सीख लेते हैं हम, क्योंकि परीक्षा में पता नहीं कब कौन सा पूछा जाए, फिर आके बोलेंगे सर आप, आपने बताया हुआ है नहीं। ये तीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीन का देखो क्या हिसाब किताब होता है। इसको हम लिखते हैं three point forty four percentage, इसको हम लिखते हैं थ्री पॉइंट थर्टी थ्री परसेंटेज और इसको हम लिखते हैं थ्री पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंटेज। ये भी एग्जामिनर के फेवरेट है। क्लियर है जी। हमने जो प्रीवियस लेक्चर में सीखा था, हमने उसमें सिर्फ बीस तक सीखे थे, मैंने यहाँ पे पच्चीस तक लिख दिए हैं साथ में उनके डेसिमल के साथ। चाहो तो चाहो तो इस यहां से यहां पे आया जा सकता है, यहां से यहां पे आया जा सकता है। ये चीजें आपस में अदल बदल भी हो सकती हैं। क्वेश्चन ये डिपेंड करता है एग्जामिनर कैसा है, एग्जामिनर की मेंटेलिटी क्या है, वो क्या सोच के पेपर बना रहा है। मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये तीन है, एक बटे सत्रह है, एक बटे तेरह है, एक बटे छह है, एक बटे सात है और एक बटे चौदह है। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, बार बार एग्जाम में आते हैं, हर एग्जाम में पता नहीं कितनी बार, सीजीएल में तो पता नहीं कितनी बार पूछा गया है, ये बार बार रिपीट हो गए, बार बार रिपीट हो गए। तो हमेशा ध्यान में रखें और इनको सुबह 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 चाय के साथ लें, सुबह सुबह चाय के साथ लें, या अगर किसी की मेमोरी बिल्कुल ही कम है तो जितनी बार चाय पिए उतनी बार इनको पढ़ें, जितनी बार चाय पिए उतनी बार पढ़ें। ये आप ये चीजें आपको एकदम क्लियर हो जाएगी, आपके माइंड में ये चीजें एकदम सेट हो जाएंगी।